Hello friends, welcome back to our YouTube channel. मैं हरि नागर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं characteristic and composition of urine के रिगार्डिंग, यानी कि जब भी किसी व्यक्ति की किडनी ब्लड को फिल्टर करती है तो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस के बाद किडनी द्वारा वेस्ट प्रोडक्ट हमारे शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है और उस वेस्ट प्रोडक्ट में कई प्रकार के कॉन्स्टिट्यूंट मौजूद होते हैं और साथ ही यूरिन के कई प्रकार के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। उन्हीं कैरेक्टरिस्टिक के आधार पर हम ऑर्गेनिक कॉज का पता कर सकते हैं, यानी कि हमारे शरीर में क्या प्रॉब्लम चल रही है वो यूरिन के एनालिसिस के आधार पर हम पता कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन सभी जानकारियों को पाने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। सब्सक्राइब कीजिए Hari the nursing Guru YouTube channel को और पास में जो बेल आइकन है उसके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली मेडिकल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूरिन के कैरेक्टरिस्टिक के रिगार्डिंग, यानी कि यूरिन के क्या-क्या फीचर्स होते हैं। So healthy adult passes a 1500 ml urine per day. तो एक हेल्दी एडल्ट एक दिन में लगभग 1.5 लीटर यूरिन एक्सक्रीट करता है। Then urine is transparent and amber in colour due to presence of urobilin, a bile pigment altered in the intestine and reabsorbed then excreted by the kidney. Normally urine transparent होती है और इसका जो कलर होता है वो अंबर कलर का होता है। अंबर यानी कि येलो एंड ऑरेंज के बीच का कलर। और यह कलर अंबर क्यों होता है? क्योंकि हमारी यूरिन में एक पिगमेंट होता है जिसे यूरोबिलिन या यूरोक्रोम कहते हैं। और यह यूरोक्रोम बनता कैसे है? हमारे शरीर में जब आरबीसी का ब्रेकडाउन होता है तो हीमोग्लोबिन का भी ब्रेकडाउन होता है, तो उसी ब्रेकडाउन का यह प्रोडक्ट होता है यूरोक्रोम या यूरोबिलिन। यह पिगमेंट लीवर से बाइल के द्वारा इंटेस्टाइन में आता है और यहाँ से यह पिगमेंट ब्लड में रीएब्जॉर्ब हो जाता है और किडनी के द्वारा शरीर से बाहर की तरफ एक्सक्रीट कर दिया जाता है। Then pH is around 6 and normal range is between the 4.5 to 8। तो एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का पीएच 6 के अराउंड होता है और रेंज की बात करें तो 4.5 टू 8 होता है, यानी कि यूरिन स्लाइटली एसिडिक होता है। और यह पीएच हमारे खाने पीने के ऊपर निर्भर करता है। अगर हम फ्रूट्स लेते हैं तो यूरिन थोड़ा एसिडिक हो जाता है और अगर हम वेजिटेबल लेते हैं तो यूरिन थोड़ा एल्कलाइन हो जाता है।
Then the specific gravity is between the 1.020 to 1.030। So यहाँ पर हम बात करेंगे स्पेसिफिक ग्रेविटी की। स्पेसिफिक ग्रेविटी का मतलब है यूरिन की डेंसिटी अथवा उसका भारीपन। तो यहाँ पर स्पेसिफिक ग्रेविटी यूरिन की 1.020 से 1.030 तक होती है। यूरिन की यह डेंसिटी हम वाटर से कंपैरिजन करते हैं। सो फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर क्या किया है, एक एक लीटर की दो पानी की बोतल ली है। तो यहाँ पर जो दो बोतल ली हैं, एक बोतल में पानी है और एक बोतल में यूरिन है। हमने फुल कर दिया उन दोनों को, ठीक है। अब उसका हम वेट देखेंगे तो वेट किसका ज़्यादा होगा, यूरिन का, क्योंकि जो वाटर होता है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, उसमें किसी भी प्रकार के कॉन्स्टिट्यूएंट नहीं होते हैं। लेकिन यूरिन के अंदर कई प्रकार के कॉन्स्टिट्यूएंट होने की वजह से उसकी जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है, उसका जो वेट है वो ज़्यादा हो जाता है। Then the amount of urine produced and the specific gravity vary according to the fluid intake and the amount of solute excreted. तो यहाँ पर यूरिन का प्रोडक्शन और स्पेसिफिक ग्रेविटी फ्लूइड इंटेक के ऊपर निर्भर करती है। अगर आप फ्लूइड का इंटेक ज़्यादा लेते हैं तो उस कंडीशन में यूरिन का प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा और स्पेसिफिक ग्रेविटी भी ज़्यादा होती है। अगर हम पानी कम पीते हैं, फ्लूइड इंटेक कम होता है, तो उस कंडीशन में यूरिन का प्रोडक्शन भी कम होगा और स्पेसिफिक ग्रेविटी भी कम होगी। Then urine production is decrease during sleep and exercise. तो यहाँ पर यूरिन का जो प्रोडक्शन है वो सोते समय और एक्सरसाइज के समय कम हो जाता है। उसके अलावा कई सारे फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिनकी वजह से यूरिन का प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है, जैसे कि अगर डायूरेटिक्स मेडिकेशन लेते हैं तो उस कंडीशन में, अगर कैफीन का उपयोग कर रहे हैं आप, टी का उपयोग कर रहे हैं, तो इस प्रकार की कंडीशन में यूरिन का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने बात किया यूरिन के कैरेक्टरिस्टिक के रिगार्डिंग, अब हम बात करेंगे यूरिन के कंपोजिशन के रिगार्डिंग कि यूरिन के अंदर क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं और उस कॉन्स्टिट्यूएंट का क्या परसेंटेज होता है। तो यहाँ पर मेनली यूरिन में 96% वाटर होता है और रिमेनिंग 4% कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, और उस 4% में भी 2% यूरिया होता है और रिमेनिंग 2% बहुत सारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, जैसे कि कैल्शियम होता है 0.015%, sodium 0.1%, chloride 0.6%, potassium 0.6%, magnesium 0.01%, phosphate 0.12%, sulphate 0.18%, creatinine 0.1%, uric acid 0.03%, ammonia 0.05%। तो इस प्रकार से यूरिन का कंपोजिशन बनता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये हमारा वीडियो यूज़फुल लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और किसी भी प्रकार की क्यूरीज हैं तो कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करिए। Thank you so much.